Hello everyone, welcome to another episode of Market Yatra. आशा करता हूँ कि आप सब सकुशल होंगे और अच्छे तरह से ट्रेड कर रहे होंगे। तो अभी कुछ लास्ट वीडियोस में मैंने जापानीज बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में बात की है और उसे ही कंटिन्यू करते हुए आज मैं एक और बहुत ही popular and powerful bullish pattern जिसे मॉर्निंग स्टार कहते हैं उसके बारे में बात करूंगा। तो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें सो that कोई भी नया वीडियो आता है तो you get a notification. तो आज मैं एक बहुत ही पॉपुलर और पावरफुल Bullish Pattern के बारे में बात करूंगा जिसे मॉर्निंग स्टार कहते हैं। ये पैटर्न एक मेजर डाउन ट्रेंड के बाद बनता है, तो इसमें सबसे पहले बहुत ज़्यादा सेलिंग देखी जाती है, तो सेलिंग प्रेशर ज़्यादा रहता है, that means bears are stronger than the bulls. उसके बाद ये एक नॉर्मलाइजेशन दिखता है, मतलब जहां बुल्स और बेयर्स जो हैं वो उनकी पावर ऑलमोस्ट इक्वल होती है, तो मोर और लेस कंसोलिडेशन होता है। उसके बाद फिर हम एक अप ट्रेंड देखते हैं जहां फिर now the bulls have become stronger than the bears. तो इस पैटर्न को समझते हैं कि इनके कुछ आइडेंटिफिकेशन रूल्स हैं, उनको हम देखते हैं। तो पहला रूल ये है कि जो मॉर्निंग स्टार है वो तीन कैंडल से बना है, जिसमें पहला एक रेड कैंडल होता है, लार्ज रेड कैंडल, दूसरा एक स्मॉल कैंडल होता है which can be red also, which can be green also, और तीसरा एक लार्ज ग्रीन कैंडल होता है। तो पहला रूल तो ये रहा। दूसरा रूल ये रहा कि जो मिडिल वाला कैंडल है उसका बॉडी फर्स्ट रेड कैंडल और थर्ड ग्रीन कैंडल के बॉडी को टच नहीं करता है। तीसरा, ये कैंडल पैटर्न जो है एक डाउन ट्रेंड के बाद बनता है। और चौथा कि जो ग्रीन कैंडल की जो बॉडी है वो फर्स्ट रेड कैंडल के बॉडी को एटलीस्ट 50% एनगल्फ या कवर करता है। तो ये जो चार रूल्स हैं ये जब किसी पैटर्न में फुलफिल हो जाते हैं, कंडीशंस फुलफिल हो जाते हैं, तो उसे हम Morning Star pattern कहते हैं। और ये क्योंकि एक काफ़ी पावरफुल पैटर्न है तो इसके बाद आप जनरली देखेंगे कि एक अपमूव हमें देखने को मिलता है। तो अब हम लोग इन चार्ट्स में देख सकते हैं कि यहाँ Morning Star pattern फॉर्म हुआ है और उसके बाद एक मार्केट में तेज़ी देखने को मिली है। उसके बाद यदि हम लोग निफ्टी के चार्ट में देखें तो यहाँ भी एक मॉर्निंग स्टार फॉर्मेशन हुआ है और उसके बाद एक अच्छी हमें तेज़ी देखने को मिली। तो ये सब बुलिश रिवर्सल पैटर्न्स हैं। जैसे पहले मैंने बुलिश एनगल्फिंग पैटर्न के बारे में बात की, पियर्सिंग पैटर्न के बारे में बात की, उसके बाद हैमर के बारे में बात की, आज मैं मॉर्निंग स्टार के बारे में बात कर रहा हूँ। तो ये जो पैटर्न्स हैं they are Bullish reversal patterns. तो ये जब बनते हैं और यदि कोई मेजर सपोर्ट जोन के पास ये बनते हैं, मेजर मूविंग एवरेजेस के आसपास बनते हैं, पिवट लेवल्स के आसपास बनते हैं, तो इनकी वैल्यू और वैलिडिटी जो है और प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस जो है वो बढ़ जाती है। तो आप इन चार्ट्स में देख सकते हैं कि कैसे ये पैटर्न्स काम करते हैं। बट एक बात का ध्यान रखना है कि यदि पैटर्न्स काम ना करे, ऐसा भी होगा कि पैटर्न्स फेल करते हैं, तो आपका जो स्टॉप लॉस मैनेजमेंट है, रिस्क मैनेजमेंट है, वो आपको बचा देता है और आप एक छोटा लॉस लेके उस ट्रेड से एग्जिट कर जाते हैं। तो जब ये पैटर्न, जैसे मॉर्निंग स्टार ये पैटर्न बना, तो उसके बाद जब ये ग्रीन कैंडल का हाई टूट रहा है, उसके ऊपर प्राइसेस ट्रेड कर रहे हैं, तो that can be a buying opportunity. और आप जो है उस मॉर्निंग स्टार का जो लो है, जो मिडिल कैंडल का जो लो है, उसके नीचे आप स्टॉप लॉस एक लगा के 0.5% नीचे या 1% नीचे स्टॉप लॉस लगा के आप अपने पोजीशन को होल्ड कर सकते हैं। और इसे आप 5 मिनट्स चार्ट पे, 15 मिनट्स चार्ट पे, आवरली चार्ट, डेली चार्ट, जिस भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेड करते हैं उसमें आप ये पैटर्न्स देख सकते हैं। तो ये एक काफ़ी खासियत है जापानीज कैंडलस्टिक पैटर्न्स के बारे में कि ये अलग-अलग टाइम फ्रेम्स में काम करते हैं, because this is all based purely on mass psychology. और ये काफ़ी सालों से, मतलब 200 साल प्लस से ये पैटर्न्स जो हैं लोग यूज़ कर रहे हैं, तो इसकी वैल्यू और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस तरह आज हम लोगों ने मॉर्निंग स्टार के बारे में सीखा। अभी एक इंटरेस्टिंग बात मैं बताना चाहूँगा कि मॉर्निंग स्टार नाम क्यों पड़ा, क्योंकि एक मेजर डाउन ट्रेंड के बाद एक तेजी देखने को मिलती है। तो जैसे रात के बाद अंधेरा छटने के बाद सुबह होता है, उसी तरह से मेजर करेक्शन के बाद जब एक बाउंस बैक होता है, तो इसीलिए इसका नाम मॉर्निंग स्टार पड़ा है कि अंधेरा छ-, अंधेरा जो है वो छट रहा है और उजाला हो रहा है। तो यही डाउन ट्रेंड जो है वो ख़त्म हो रहा है और एक अप ट्रेंड शुरू हो रही है, तो इसीलिए इसका नाम मॉर्निंग स्टार रखा गया है। तो आशा करता हूँ कि आपको मॉर्निंग स्टार के बारे में एक अच्छी जानकारी मिली होगी। यदि आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो ज़रूर आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं पर्सनली रिप्लाई करूँगा। एंड, uh, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। And, uh, till we meet again, thank you.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.